मिटकेप के महातिशेर कि अब मिटकेप के महातिशेर बताने के लिए हमांग जानी जुच चुके काफी दिनों के बाद यह जूरी है हमांग सर्व कौन सा श्राइब बता रहे हैं बतार मिटकेप के महानती बतार मिटकेप के अंदर जो पहला स्टॉक में ने चुना है वो है बिला सॉफ्ट टागेट पाइज रहेगा 670 का लगबग 8-9% का अपसाइट पिटेंशल देख रहे हैं तो टेक्नोलोजी इस पेस जो है उसमें एक अच्छा सा रीबाउंड देख रहे हैं और जो मिटकेप कमपनीज है जहाँ पे नंबर्स अच्छे हैं वहाँ पे मुझे लगता है कि एक अच्छा सा मुमेंटम बिल्ट अप हो सकता है ये कमपनी के जो कौटली नतीज़े आये थे उसमें ग्रोथ मार्जिन्स और डील विंस ये तीनों काटेकरीज में मार्केट के इसके अंदर निवेश करना चाहिए और टागेट रहेगा 670 रुपीज और जो दूसरा स्टॉक है जो मैंने सेलेक किया है वो मैटल स्पेस से हैं स्टील ऑथोरिटी ओफ इंडिया से उसका टागेट रहेगा 100 रुपीज लगबग 13% का अफसाइल तो जो मैटल सेक्टर है उसमें भी हमने नतीजे अच्छे देखे थे थोड़ा रिबाउन भी आया है और ग्लोबली अगर आप देखे तो थोड़े से प्राइसिस है वो जो बेज मेंजमेंटर्स के उसमें एक रिबाउन देखने को मिला है तो यहां पर हमें लगता है कि थोड़ा सा सेल के अंदर एक अच्छा मोमिंटम देखने को मिल सकता है और जो डेट और जो एक्सपैंशन है उस पर भी मैंजमेंट की कमेंटरी काफी अची अच्छी परसंट की मजबूती देखनों को मिल सकते हैं दूसरा जो है बिल्ला सौट पसंद आ रहा है हमांग सर को उनको लगता है कि 670 बिल्ला सौट पर एक इंट्रेस्टिंग चीज़ा देखें लेकिन बिल्ला स्वाट पर थोई देर पहले स्वाटी ने ट्रेट करने की सलावी तो उनको उन्होंने स्टॉपलस बताया था अब दोनों प्रेट को एक साथ दिखाए हमांग जानी साथ को लगता है कि 670 रुप आते हैं उनकी लिए भी आप्सन आगी आ चुका है और इस यह पर मेरी नजर रहेगी कि पहले टागेट कौन सा चीव होता है और कितना जल्दी होता है शुक्रिया अब हमांग सर्द दो स्टॉक्स बताने के लिए बेला सॉप्ट और सेल मिटकेप के महात्री के तौर पर आ